नमस्कार दोस्तों। सो फ्रेंड्स, मध्य प्रदेश शासन में स्वास्थ्य विभाग के अंतर्गत स्टाफ नर्स की पोस्ट के लिए करीब करीब दोस्तों इसमें 700 से भी ज़्यादा कैंडिडेट्स को नियुक्ति के आदेश यहाँ पे जारी कर दिए गए। पोस्टिंग के ऑर्डर यहाँ पर रिलीज़ हो चुके हैं। जैसा कि आप सभी को मालूम है, मध्य प्रदेश शासन में स्टाफ नर्स को Nursing ऑफिसर का दर्जा यहाँ पे दिया जा चुका है। तो Nursing ऑफिसर की पोस्ट के लिए 700 प्लस कैंडिडेट्स के यहाँ पे ऑर्डर आ चुके हैं। आप सभी लोग जो है ज्वाइन करेंगे। सबसे पहले हेडिंग पढ़ लें, लिखा हुआ है संचालन स्वास्थ्य सेवाएं मध्य प्रदेश, आदेश यहाँ पे जारी हो चुका है। और ये जो आदेश है अभी हाल ही में देखिए एक ही दिन पहले 19 सितंबर 2022 को ऑफिशियली आपको वेबसाइट पे प्रोवाइड कराया जा रहा। पूरी जानकारी इस वीडियो में आप पे कवर कर लेते हैं। सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दें और कोई भी जानकारी आपसे ना छूटे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब के रेड बटन को यहाँ पे क्लिक करें। हर अपडेट इसी तरीके से आगे भी पाते रहते हैं। बिल्कुल शुरुआत कर देते हैं अपने अपडेट को, बढ़ जाते हैं इन्फॉर्मेशन की ओर। तो सबसे पहले आप सभी को बताना चाहता हूँ ये जो लिस्ट यहाँ पर जो जारी हुई ये कौन सी है। तो दोस्तों देखिए आप सभी को यहाँ पे लिखा हुआ है चिकित्सा शिक्षा विभाग के अधीन संचालित शासकीय जनरल Nursing प्रशिक्षण केंद्रों से Gnm प्रशिक्षण उत्तीर्ण छात्राओं की ऑफलाइन काउंसलिंग उपरांत वेतनमान इतना, ग्रेड पे के तत्पश्चात पुनरीक्षित वेतन में लेवल सात अट्ठाईस सात सौ से इक्यानवे तीन सौ पर उनके नाम के सम्मुख कॉलम नंबर सात में दर्शित स्वास्थ्य संस्था में रिक्त Nursing ऑफिसर के पद पर नियुक्ति हेतु आवंटन प्रदान किया जाता है। तो दोस्तों देखिए जो गवर्नमेंट जनरल Nursing जो प्रशिक्षण केंद्र है, मीन्स गवर्नमेंट जनरल Nursing जो ट्रेनिंग सेंटर्स हैं, इनमें जो कैंडिडेट्स Gnm वाले थे उन्होंने यहाँ पे प्रशिक्षण प्राप्त किया था और उन्होंने इन वैकेंसी को अप्लाई किया था। और कुछ ही समय पहले नोटिफिकेशन भी प्रोवाइड कराया गया था और कैंडिडेट्स ने अप्लाई किया। और अब दोस्तों फाइनली नियुक्ति के आदेश आ चुके हैं और पोस्टिंग के ऑर्डर रिलीज़ यहाँ पे कर दिए गए हैं। सैलरी पैकेज आपको बता दी गई, इतना आपको सैलरी पैकेज मिलेगा। इसमें आप लोग इन्फॉर्मेशन चेक कर सकते हैं क्या क्या जानकारी दी गई। देखिए सबसे पहले सीरियल नंबर दिया गया, इसके बाद आपका एनरोलमेंट नंबर दिया गया, आपका नाम दिया गया, आपके पिता या फिर आपके पति का नाम, इसके बाद आपके माता का नाम दिया गया, इसके बाद आपकी कैटेगरी की इन्फॉर्मेशन दी गई। और दोस्तों ये जो तीन अलग-अलग कॉलम आप लोग देख रहे हैं, तो ये तीन कॉलम आप लोगों के अलॉटमेंट को लेकर यहाँ पे रहेंगे। तो देखिए आपको अलॉटमेंट डिस्ट्रिक्ट बता दिया गया, तो कौन सा जिला है और कौन से ज़िले में कौन सी संस्था है। तो देखिए डीएच लिखा हुआ है, डीएच का मतलब है डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल। तो इसमें आप लोगों को जानकारी मिल जाएगी। और इंस्टीट्यूट का टाइप भी आपको बता दिया गया कि वो हॉस्पिटल है या फिर सब हेल्थ सेंटर है या फिर कोई अन्य संस्था है। और डिवीज़न भी आप लोगों को इसमें बताया जा रहा है। तो आप लोग जो है इसमें अपना नाम, अपनी इन्फॉर्मेशन इसमें चेक कर लें। काफ़ी कैंडिडेट्स के नाम लिस्ट में शामिल है। सबसे लास्ट में आपको यहाँ पे ले चलता हूँ।
तो देख सकते हैं करीब करीब 771 कैंडिडेट्स के नाम यहाँ पे शामिल हैं और ये सभी कैंडिडेट्स जिनके भी नाम इस लिस्ट में शामिल हैं, आप सभी लोग जो है अपनी यहाँ पे ज्वाइनिंग करेंगे। तो यदि आपका नाम शामिल है लिस्ट में तो आप लोगों को देखिए बोला जा रहा है कि सभी मूल प्रमाण पत्र का प्रशिक्षण परीक्षण करने के उपरांत आवंटन दिनांक से सात दिवस के अंदर नियुक्ति आदेश जारी को अवगत कराएँ। तो दोस्तों आप लोगों को सेवन डेज़ का समय दिया जा रहा है। सात दिनों के भीतर आप सभी लोग जो है अपने सभी मूल प्रमाण पत्र जो भी आपके डॉक्यूमेंट्स हैं आपको ओरिजिनल फॉर्म में परीक्षण कराना होगा, मीन्स आपको वेरिफिकेशन कराना होगा। जो भी जिला आप लोगों को प्रोवाइड कराया गया, जो भी संस्था आप लोगों को प्रोवाइड कराई गई। इसके बाद आप लोगों को बोला जा रहा कि जो भी आप लोगों की ज्वाइनिंग है ये लिखा हुआ है, लोक स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण विभाग के अधीन कार्य करने हेतु तीन वर्ष के लिए अनुबंधित है। तो तीन वर्ष के लिए आप लोग बॉन्डेड रहेंगे, अनुबंधित रहेंगे। और अनुबंध यदि आप लोग बीच में छोड़ देते हैं, मीन्स अगर आप लोग अपने सेवा बीच में त्याग देते हैं तो इसके लिए आपकी बॉन्ड की जो राशि है इसमें से आपकी वसूली की जाएगी। इसमें दोस्तों आप लोगों को कुछ और इन्फॉर्मेशन भी दे दी गई है कि लिखा हुआ है नियुक्ति आदेश जारी करने से तीन दिवस के अंदर नियुक्ति उम्मीदवारों की उपस्थिति रिपोर्ट संचालन में उपलब्ध कराएँ। इसके बाद देखिए लिखा है कि चयनित उम्मीदवारों की पदस्थापना स्थल पर उपस्थिति के बाद इन सभी नवनियुक्ति स्टाफ नर्सों के प्रशिक्षण हेतु कोविड नाइन्टीन प्रशिक्षण, तो ये आपको देखिए लिखा है इंटीग्रेटेड गवर्नमेंट ऑनलाइन ट्रेनिंग, तो ये आप लोगों की ट्रेनिंग आयोजित कराई जाएगी। और इसके माध्यम से लिखा है ऑनलाइन स्मार्टफोन, टैबलेट, कंप्यूटर द्वारा प्रशिक्षण लिया जा सकता है। और लास्ट में आप पे निर्देश है कि आपका जो भी ट्रांस जो भी आप लोगों का यहाँ पे पदस्थापना है, जो भी आपकी ज्वाइनिंग है, इसमें किसी भी प्रकार का संशोधन नहीं होगा, कोई भी इसमें चेंज नहीं हो सकता है। तो दोस्तों करीब करीब इसमें साढ़े सात सौ से भी ज़्यादा कैंडिडेट के नाम लिस्ट में आप पे शामिल कर लिए गए और ये सभी कैंडिडेट्स कौन से थे ये जानकारी भी ऑलरेडी मैं आपको प्रोवाइड करा चुका हूँ। और इसका दोस्तों M P N H M staff nurse के एग्ज़ाम से कोई भी संबंध नहीं है। तीन अगस्त को जो एग्ज़ाम आप लोग देकर आए ये लिस्ट वो वाली नहीं है, तो इसमें आप लोग बिल्कुल भी कन्फ्यूज़न में ना रहें। तो ज़्यादा बड़ा अपडेट नहीं बनाए, जो इन्फॉर्मेशन थी वो मैंने यहाँ पे कवर की। सबसे पहले वीडियो को लाइक करें, चैनल को भी सब्सक्राइब करें। यदि आगे और इन्फॉर्मेशन आती है तो आपको जानकारी मिल जाएगी। तो वीडियो के नीचे जाएँ, सब्सक्राइब के रेड बटन को आप पे क्लिक करें। हर अपडेट इसी तरीके से आगे भी पाते रहें। तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। Thank you so much.